सो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vipin Kumar Sharma and you are watching me on this prestigious channel of Unacademy that is NEET UG in 10। So here in this particular video हम लोग बात करने वाले हैं family solanaceae की। हम लोग फ्लोरल फॉर्मूला के रिस्पेक्ट में पूरे फ्लोरल डायग्राम को पहले डेसिफर करेंगे और उसके बाद इनके जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं उनको नोट करते हुए चलेंगे। सो प्लीज मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा देखें और family solanaceae को ठीक तरीके से समझें। So guys, let's proceed towards the lecture and let's crack it. So these are some credentials of mine, you can have a look if you want, otherwise let's proceed. You can also get connected to us via Unacademy's learning app. This app is freely available on Google Play Store. आपको जस्ट इसे इंस्टॉल करना है और गेट Subscription पर क्लिक करना है so that you can get all our subscription packages on your screen. यहां पर जाकर आपको जो है एक साल या दो साल का Subscription पैक चूज करना है और नीचे रेफरल कोड में आपको Vipin कोड जो है बेसिकली इंप्लीमेंट करना है। फायदा क्या है इस कोड का? इस कोड का फायदा ये है दोस्तों कि अगर आप इस कोड को लगाकर एक, एक दो साल का Subscription लेंगे तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। मेरे सारे के सारे पीडीएफ फॉर्मेट में नोट्स मिल जाएंगे जो टाइम टू टाइम आपके अपग्रेड भी होते रहेंगे, तो आपको रिसेंट चीजों के बारे में भी पता लगता रहेगा। आपको डीपीपी शीट्स जो कि नॉर्मल होती हैं वो सब भी आपको मिलती रहेंगी time to time. Most important perk ये है कि आपको मेरा एक साल का मेंटोरशिप और मेरी बुक जो है वो हार्ड कॉपी फॉर्मेट में आपको मिल जाएगी, आपके घर पर पहुंच जाएगी as a courier, as a gift. So please make sure कि आप लोग जो है Vipin कोड का इस्तेमाल करें। ऑलराइट, ओके। सो बात करते हैं family solanaceae की। सबसे पहले इसके सबसे बेसिक कैरेक्टर्स को जान लेते हैं। ये यहां पर सिंबल अगर बना हुआ है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री, यानी आपकी जो है रेडियल सिमेट्री यहां पर देखने को मिलेगी। ओके, सो आपका एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री यहां पर हमें देखने को मिली, ये पॉइंट आपका हो गया। यहां पर आपने देखा कि आपका फीमेल सेक्स का कैरेक्टर यहां पर है और मेल का भी, यानी आपका बाइसेक्सुअल है। सो बाइसेक्सुअल फ्लावर यहां पर है, तो ये वाली चीज हम लोगों को दोनों समझ में आ गई just from the floral formula. आपका जो कैलिक्स है जो सबसे पहले रहता है, इसमें पांच कंपोनेंट्स हैं, यानी पांच आपके सेपल्स हैं जिन पे आपका क्या लगा हुआ है, ब्रैकेट लगा हुआ है। इसका मतलब पांचों सेपल्स आपके फ्यूज्ड हैं एक साथ। ओके, यहां पर जो है आपके सारे के सारे सेपल्स अगर फ्यूज्ड है, आप डायग्राम में अगर देखेंगे तो ये अगर आपका नंबर वन है, this is number two, this is number three, this is number four, this is number five, then they are fused. Okay, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं ये, इसीलिए आपका ब्रैकेट आया। और ये एक दूसरे को ओवरलैप नहीं कर रहे, इनकी बाउंड्रीज एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। तो एस्टिवेशन क्या हुई मेरे दोस्त? एस्टिवेशन हो गई यहां पर वॉल्वेट एस्टिवेशन। ओके, तो अगर आप इसे मार्क करेंगे यहां पर तो सेपल्स आपके पांच हैं, यूनाइटेड हैं, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, फ्यूज्ड हैं, वॉल्वेट एस्टिवेशन आपको यहां पर देखने को मिली। From the diagram it is very very clear itself. अगर आप बात करें कोरोला की, तो कोरोला जो है आपके फिर से पांच हैं और ब्रैकेट लगा हुआ है, यानी ये भी आपके फ्यूज्ड हैं। तो ये भी हम लोग देख लेते हैं डायग्राम में। जी हाँ, कोरोला जो है आपके पांच, ये भी आपके फ्यूज्ड है यहां पर। यहां पर आप लोग इनके बीच का जंक्शन जो है देख सकते हैं।
Right, this is the most important thing. और यहां पर ये भी एक दूसरे को ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, तो ये भी आपके वेलवेट एस्टिवेशन शो कर रहे हैं। So you can just mark it down in your, uh, book as well. So यहां पर देखो पेटल्स भी आपके पांच हैं, यूनाइटेड हैं और आपकी वेलवेट एस्टिवेशन ये भी शो करते हैं। तो ये सारी चीजें भी आपको सिर्फ और सिर्फ फ्लोरल फॉर्मूला और डायग्राम से क्लियर हो जाती हैं। एंड्रोशियम यानी मेल सेक्स ऑर्गन की अगर आप बात करें तो ए फाइव आपका यहां पर लिखा हुआ है, ब्रैकेट नहीं है, यानी इनमें से एक भी फ्यूज्ड नहीं है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज जो देखनी है, सी और ए के ऊपर आपका ब्रिज लगा हुआ है, इसका मतलब आपका क्या है, लिंकेज है, यहां पर इनकी लिंकिंग है। सो, अगर आपका पेटल्स जो हैं अगर वो एंड्रोशियम के साथ कनेक्टेड है तो क्या इसे बोलते हैं हम लोग, एपिपेटलस कंडीशन। तो स्टेमन आपके पांच हैं और एपिपेटलस हैं, यानी कि ये आपके कोरोला के साथ फ्यूज्ड है। तो जब आप डायग्राम में देखोगे ये आपके कोरोला हैं पांच, इनके साथ आपका फ्यूजन शो कर रहा है आपका एंड्रोशियम। तो पांच एंड्रोशियम है जो इनके साथ बीच में ये देखो डंडा सा बना हुआ है, इससे लिंक्ड है। ओके, सो ये आपस में फ्यूज नहीं है, इस तरीके से कनेक्टेड नहीं है। So there is no connection between the androeciums themselves, तो ब्रैकेट नहीं है लेकिन ब्रिज है, क्योंकि ये आपके एपिपेटलस कंडीशन शो कर रहे हैं। और यहां पर अगर आप देखोगे बेसिकली गाइनोशियम, तो सेंटर पर आपको दिखाई देगा काफी सारे छोटे-छोटे ब्लू कलर के ओव्यूल्स हैं, लेकिन बीच में एक ऑब्लिक सेप्टम है। सो इसकी वजह से आपका जो आपका गाइनोशियम होता है, इसमें अगर ऑब्लिक सेप्टम आ गई है तो ये बायलॉक्यूलर हो जाती है, यानी दो लॉक्यूल बन जाते हैं इसके अंदर। सो बायलॉक्यूलर गाइनोशियम आपको यहां पर देखने को मिलती है। सो गाइनोशियम कैसी हुई, बायकार्पलरी, दो कार्पल प्रेजेंट हैं, ऑब्लिगेटली प्लेस्ड आपका सेप्टम है यहां पर, सिन कार्पस कंडीशन है बिकॉज दोनों की दोनों कार्पल्स फ्यूज्ड हैं, वो आपकी इस तरीके से अरेंज है, तो ये दोनों इनमें फ्यूजन है। ओवरी आपकी सुपीरियर है जो कि जी के ऊपर आपको यही देख के मिलता है, जी के नीचे जो है आपका डंडा है और जी ऊपर है, इसका मतलब G is superior and two you know basically carpels are present over here और इनके बीच में फ्यूजन है, तो इसीलिए यहां पर क्या हुआ, ब्रैकेट का साइन आ गया। बायलॉक्यूलर है क्योंकि ऑब्लिकली प्लेस सेप्टम है यहां पर, प्लेसेंटा आपका स्वेलन होता है और मैनी ओव्यूल्स आपकी यहां पर प्रेजेंट रहती हैं, जो कि आप बेसिकली अगर यहां पर देखेंगे काफी सारे ब्लू कलर के स्ट्रक्चर आपको यहां पर देखने को मिलते हैं। प्लेसेंटेशन आपकी एक्साइल होती है क्योंकि एक्सिस के ऊपर आपके जो है बेसिकली ये ओव्यूल्स अरेंज्ड हैं प्लेसेंटा के ऊपर, right. So these are some things that you can directly derive from the diagram itself. ये आपकी मदर एक्सिस है जिसके रिस्पेक्ट में आपके सारे फ्लोरल पार्ट्स का आपको यहां पर नक्शा दिखाया हुआ है। Okay, so these are some points जो कि आपको बताए गए हैं। अब देखो लार्ज फैमिली होती है Solanaceae, इसमें कॉमन सब्जियां आती हैं आपकी Solanum melongena that is your बैगन, Solanum tuberosum that is your potato. So काफी सारी चीज यहां पर आती हैं, इसीलिए इसे कॉमनली पोटैटो फैमिली कहा जाता है। ये आपके ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन में भी आपकी बहुत कॉमन होती हैं, क्योंकि आलू एक ऐसी चीज है जो काफी जगह आपको उगती हुई दिखाई देगी। वेजिटेटिव कैरेक्टर्स की अगर आप बात करें तो मोस्टली ये हर्ब्स होते हैं। अगर आपने आलू का पौधा देखा है तो आपको पता होगा। ये श्रब्स भी हो सकते हैं और ट्रीज इनमें बहुत रेयर आपको देखने को मिलते हैं, बड़े पेड़ आपको देखने को नहीं मिलेंगे। स्टेम जो है इनकी हर्बेशियस होती है क्योंकि आपके ये होते ही हर्ब्स हैं, और वुडी होती है rarest of the rare cases में जहां ये श्रब की तरह बिहेव करते हैं।
एरियल होती है स्टेम, यानी आपके ऊपर की साइड उगेगी। इरेक्ट होती है यानी सीधी उगेगी, इनमें क्लाइंबर्स की जरूरत नहीं पड़ती। सिलेंड्रिकल होती है, ब्रांच होती है, सॉलिड होती है, हॉलो होती है, हेरी होती है और ग्लैबरस हो सकती है। अंडरग्राउंड स्टेम जो होता है आपका पोटैटो में वो प्रेजेंट होता है, जो कि बेसिकली आपका आलू बनाता है। So underground portions are very important for the storage of food. Alright, so ये जो आपके रीजंस हैं स्टेम के, ये रीजंस आपको बेसिकली थोड़े बहुत याद करने हैं, ओके, कि क्या क्या आपके यहाँ पर पॉइंट है। सो उनमें आपको बस ये देखना है कि ये मोस्टली हर्बेशियस होते हैं और आपकी यू नो ब्रांच स्टेम आपको देखने को मिलती है। आप किसी भी Solanaceae फैमिली के यू नो मेंबर को अगर यहाँ पर देख लोगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा बेसिकली कि हम यहाँ पर कहना क्या चाह रहे हैं। So you can derive all those points from the you know basic generalisation only. Okay, अगर आप लीव्स की बात करते हैं तो ये आपकी ऑल्टरनेट होती हैं, ओके, सिंपल होती हैं, पिनेटली कंपाउंड हो सकती है लेकिन उतने ज्यादा हमें देखने को नहीं मिलती। दीज आर एक्स स्टिपुलेट, यानी जो आपका स्टिप्यूल है वो यहां पर देखने को नहीं मिलता। विनेशन आपकी रेटिकुलेट होती है बिकॉज डाइकॉट के उसमें बेसिकली आप इन्हें प्लेस करने की कोशिश करते हो। इनफ्लोरेसेंस आपकी सॉलिटरी होती है, एक्सिलरी होती है और साइमोज होती है इन सोलेनम। एक्सिलरी मतलब एक्सिस पे आपका जो है आपको बड देखने को मिलेगा और साइमोज मतलब एक लिमिटेड ग्रोथ होती है पूरे के पूरे आपके यू नो एक्सिस की। यहां पर ये सारे points we have already discussed. Fruit जो रहता है इनमें बेरी या कैप्सूल होता है, ओके, और सीड आपके एंडोस्पर्मस रहते हैं, यानी इनके अंदर फूड स्टोर्ड होता है। सो सीड अगर आप देखेंगे तो इनमें फूडी सीड या फिर आपको एंडोस्पर्मस सीड या फिर आपको जो है फ्लैशी सीड्स देखने को मिलेंगे जिनमें बहुत सारा खाना स्टोर्ड होता है। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की अगर आप बात करेंगे तो यहां पर क्या है, आपको फूड के सोर्स बहुत देखने को मिलेंगे, जैसे आपका टोमेटो हो गया, पोटैटो होगा, ब्रिंजल होगा। आपको स्पाइसेस यानी मसाले देखने को मिलेंगे जैसे कि आपका चिली। मेडिसिन आपको देखने को मिलेगा जैसे एट्रोपा बेलेडोना, अश्वगंधा वगैरह, जो कि आपकी काफी सारे इंपॉर्टेंट, अ, रेमेडीज जो होते हैं उनमें आपका यूज किया जाता है। फ्यूमिगेटरी सब्सटेंसेस यहां पर देखने को मिलते हैं जिनसे नशा होता है जैसे तंबाकू वगैरह। और ऑर्नामेंट्स के तौर पे यानी खूबसूरत पौधे यहां पर होते हैं जैसे पेटूनिया जो कि आपका यहां पर उगाया जाता है। सो, काफी सारे ऐसे पॉइंट हैं जो आपको याद करने हैं, लेकिन मेन जो आपके पॉइंट्स होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ फ्लोरल कैरेक्टर्स के ही होते हैं। आपको अगर 2019 का पेपर याद है तो आपको पता होगा कि ये वाला जो आपका ऑब्लिकली प्लेस्ड सेप्टा वाला जो आपका बायोलोक्यूलर वाला जो क्वेश्चन है ये आपका neet 2019 में पूछा गया है। आपके मेन जो क्वेश्चन आते हैं वो फ्लोरल पार्ट से ही आते हैं या फिर आपका सीधा सीधा एग्जाम्पल से आते हैं, इनके अलावा आपके बहुत ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते। तो आपको चार चीजें याद करनी है सिर्फ। आपका फ्लोरल फॉर्मूला जिस बेसिस पर आप फ्लोरल डायग्राम बना सकते हो, फ्लोरल डायग्राम बनाने के बेसिस पर आप लोग कैरेक्टर्स देख सकते हो और सिर्फ एग्जांपल्स। अगर आपको ये याद है then you can solve each and every question in your examination with great confidence. So guys, अगर आपको वीडियो पसंद आई, समझ में आई तो आप लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। आई नो ये चीजें आपको स्टार्टिंग में कॉम्प्लेक्स लग रही हैं, आपको एनसीईआरटी रिवीजन की जरूरत पड़ेगी इन टॉपिक्स में। प्लीज मेक श्योर आप लोग एनसीईआरटी को काफी बार पढ़ें so that you can never skip a point.
अगर आप Vipin कोड अप्लाई करके जो है Subscription लेते हैं तो आप ओजोन क्लासेस नाम के Telegram channel या फिर आप Vipin Sharma बायोलॉजी नाम के इंस्टाग्राम हैंडल पर मुझे स्क्रीनशॉट शेयर कर सकते हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहां पर भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much guys, lots of love, I will catch you in the next video.